दोस्तों, आपको जानकारी है करीबन 19 से 20 देशों ने UPI को अपनाया है और वो UPI का अध्ययन कर रहे हैं, UPI से जुड़ रहे हैं। सिंगापुर, यूएई तमाम देश हैं, लेकिन अभी तक भाई साहब दुनिया के जो समृद्ध और अमीर देश थे उन्होंने UPI को अपनाया नहीं था। लेकिन दोस्तों वो कल की बात हो चुकी है, क्योंकि जापान जो है UPI को ज्वाइन करने के ऊपर विचार कर रहा है। उनका जो पेमेंट सिस्टम है वो UPI से बातचीत कर सके, भारत और जापान के बीच में डिजिटल ट्रांजैक्शन हो सके, इसके लिए जापान प्रयासरत है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि ना सिर्फ जापान बल्कि G7 के जो सारे देश हैं, भारत ने सबको जो है क्लासरूम में बिठा के इन सबको बताया UPI के बारे में कि भैया जी क्या भोकाल पैदा किए हैं हम। परिणाम देखिए भाई साहब कि G7 के देश चौंक गए कि भैया जी क्या तो चीज है, इस तरह की टेक्नोलॉजी इतने आसान ढंग से पेमेंट हो सकता है, ये तो G7 के देशों ने सपने में नहीं सोचा था। परिणाम देखिए कि G7 के देश जो आजकल इंटरनेशनल ट्रांसफर के लिए, ट्रांजैक्शन के लिए Swift का इस्तेमाल करते हैं, America का, यूरोपियन देशों का सिस्टम है, और इसी सिस्टम पर आधारित America जो है और यूरोपियन देश आर्थिक प्रतिबंध लगा देते हैं, क्योंकि उनको पता है कि सबको Swift का इस्तेमाल करना है, तो Swift के माध्यम से वो बोल देते हैं अगर आप इसको पे करोगे तो आप Swift का इस्तेमाल नहीं कर सकते, यदि आप ये खरीदोगे वो खरीदोगे Swift में पकड़ा जाएगा। तो लोग जो है अमेरिकी प्रतिबंधों से डरते हैं, उनका पालन करने का प्रयास करते हैं। तो अमेरिकी जो राक्षस है उसकी जान इसी तोते में बैठी हुई है, Swift में। अगर Swift कमजोर होता है तो America के प्रतिबंधों की जो झंझट है वो बहुत हद तक खत्म हो जाएगी। तो अब भैया स्वयं जापान और G7 के देश कह रहे हैं भैया जी Swift छोड़ो, ये कल की बात हो चुकी है, अब UPI ही चलेगा। Swift की जगह UPI जैसे सिस्टम ले सकते हो। दुनिया भर के जो देश हैं वो UPI के माध्यम से बात करेंगे। पहले भैया एससीओ ने सर्वसम्मति से UPI को अपनाया, अब भाई साहब G7 ने भी अपना लिया। ये है जलवा भाई साहब इंडियन टेक्नोलॉजी का जो Modi सरकार ने डेवलप करी है। और दोस्तों ये UPI छोटी चीज है, इससे बड़ी टेक्नोलॉजी रिवॉल्यूशन आ रही है ONDC की, जो कि दुनिया को बताएगी कि भैया भारत जो है अब सपेरों का देश नहीं बना। हम जो है वो भी नहीं है कि आपने बताया ये टेक्नोलॉजी है, हमने उसको इम्प्लीमेंट कर दिया, डेवलप कर दिया, ना ना ना, अब टेक्नोलॉजिकल सॉल्यूशन भारत बिल्ड करे हैं। गूगल, फेसबुक, माइक्रोसॉफ्ट सब बौने हो चुके हैं UPI और ONDC के सामने। इसी बीच दोस्तों भारत की जो प्रगति है उसको देखकर जलने वाले ये जो चार लोग हैं, ये अब चार दिशाओं में, चार अलग अलग दिशाओं में भाग रहे हैं भाई साहब। केजरी को तो भैया जी जाएंगे कि नहीं जाएंगे, इनविटेशन मिला कि नहीं मिला वो भी नहीं पता। केसीआर तो भैया जी उल्टे कांग्रेस पर ही तंज कसने लगे कि कांग्रेस के सत्ता में आ जाने से कुछ नहीं बदलेगा।
तेलंगाना में इनकी जो लड़ाई है वो कांग्रेस से ही है। ममता दीदी कल तक बोल रही थी मुझे ईगो नहीं है, और इनका ईगो इतना बड़ा है कि भैया जी अपने डेप्यूटी लीडर को भेज दिया भाई साहब कर्नाटक में, खुद जाने की फुर्सत नहीं है इनको। ये हालत है दोस्तों इनकी एकता की। ये देश का भविष्य बदलने की फिराक में बैठे हैं भाई साहब। आप जो है एक साथ एक कमरे में बैठ नहीं सकते, चलने की काम करने की बात तो छोड़ दीजिए। स्वयं सोचिए दोस्तों देश का क्या हश्र होगा जब इन लीडर्स के हाथ में कमान होगी सत्ता की। इसलिए भाई साहब बच के रहना है इनसे। 2024 में वोट डालना है, वोट नहीं डालेंगे तो भाई साहब इन लोगों के हाथ में सत्ता पक्के से चली जाएगी। फिर UPI ONDC जो Modi सरकार ने पत्थर रख रख के, ईंट पे ईंट रख के डेवलप किए हैं भाई साहब, वो देखते ही देखते चुटकियों में खत्म कर दिए जाएंगे, हमें पता भी नहीं पड़ेगा भाई साहब।